Hello everyone, welcome back to education बैया और आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले कूर्ग चाप्टर को और मुझे पता है तुम लोग को ये चाप्टर बहुत पहले चाहिए था और मैं इस चाप्टर को बहुत लेट ला रहा हूँ लेकिन the thing is मैं बस वीडियो बनाने के लिए वीडियो नहीं बनाता हूँ मतलब मैं बस cash grab वीडियो नहीं बनाता हूँ कि मैंने YouTube पर वीडियो अपलोड करा उधर से पैसा है और फिर मैं इधर से निकल गया मैं चाहता हूँ कि मैं properly video बनाओ ताकि तुम्हारा exam में एक number भी ना छूटे and इसलिए proper scripting करने में recording करने में उसके बाद editing करने में उसके बाद final product लाने में थोड़ा time लगता है but ultimately तुम्हें बहुत मजा आएगा, tation मतलो यह chapter बहुत ही ज़्यादा interesting है तो explanation सुरू करने से पहले चाल को subscribe कर दो और subscribe करने के साथ-साथ उसके बगल में जो bell वाला icon है उसको all पे set कर दो क्योंकि बिना all पे set किवे तुम्हें notification नहीं आने वाला और notification के बिना कोई फैदा नहीं होने वाला तो चलो अब चाट तक explanation स्टाट करते है तो ये कहानी कूर्ग के बारे में है जो कि मैसूर और coastal town of Mangalore के बीच में present है और कूर्ग को देखकर ऐसा लगता है ना कि मानो Gods ने अपना किंडम का एक हिस्सा पृत्वी में छोड़ दिया है मतलब कूर्ग बिल्कुल peace of heaven जैसा मतलब स्वर्ग जैसा दिखाई देता है इससे हमें ये पता चलता है कि जो कूर्ग है ना ये पोहात ही खूपसूरत जगह है वैसे तुम्हें पता होना चाहिए कि कूर्ग के इन पहाड़ियों में मतलब इन rolling hills में योधाओं की खूपसूरत और जंगली जानवरों की कोई कमी नहीं है वैसे जिन्हें नहीं पता कूर्ग को कोडागू भी कहा जाता है और ये करनाटका में लाई करता है मतलब करनाटका में है और ये जगह rainforest, spices और coffee plantation के लिए famous है और मैं तुम्हें बता दू कि कूर्ग का 30% हिस्सा rainforest है हाँ तुम सही समझ रहे हो पूरे कूर्ग का 30% हिस्सा rainforest है वैसे बचपन से मैं भी चाहता था कि मेरा घर जंगलों के बीच में होता कितना मज़ा आता कितना greenery होता कितना मज़ा आता हम लोग tree house में रहते रोज सुबर जंगल के इंदर जाते और full fruits तोड के लाते और ताचे ताचा खाते पर फिर मैं धीरे धीरे बड़ा हुआ और उसके बाद मुझे realize हुआ कि मैं बहुत जाता कोडिया हूँ और मैं जंगल में एक दिन से जाता survive नहीं कर पाऊंगा खैर वापस topic पर आते हैं फिर author हमें बताते है कि monsoon में कूर्ग में घुमने आना एक सही option नहीं है लेकिन September से March के बीच में कूर्ग को visit करना best time होता है एकदम perfect weather होता है हलकी हलकी बारिस हो रही होती है और साती में farm से आती वी वो coffee की खुजबू आह मजा ही आ जाता है फिर author हमें बताते है कि कूर्ग में tree canopies के नीचे बहुत सारे coffee states और colonial bungalows हैं मतलब पूरे कूर्ग में इतने बड़े बड़े पेड़ है जो पूरे कूर्ग को छाओ से भर देती है और साती सात रूफ भी प्रुवाइड करती है मतलब छत भी प्रुवाइड करती है अगर और भी असान सब्दों में बताऊं तो अगर कोई भी नॉर्मल इंसान सपोज तुम कूर्ग में जाओगे और उसके बाद जब तुम आस्मान की तरफ देखोगे ना तो तुम्हें आस्मान नहीं दिखेगा उसके जगा पे तुम्हें पेड़ और उसकी पूरी पतिया खाई देगी तो इसलिए कूर्ग में इन बड़े-बड़े ट्रीज के नीचे सेड में मतलब चाहों में बहुत सारे कॉफी के प्लांट्स लगाए हुए है मतलब कॉफी प्लांटेशन की गई है सिंपल और बहूत सारे कॉलिनियल बंगलोज भी प्रिजेंट है कॉलिनियल मतलब ब्रिटिस के टाइम में जितने भी बड़े बड़े घर होते थे या बंगलो होते थे उन्हें हम कॉलिनियल बंगलो कहते हैं I hope you got the point right वैसे भी तुम लोग बहुत जाता smart लोगो ऐसे एडूकेशनल भईया को थोड़ी सब्सक्राइब कर रखा है फिर author कहते है कि कुर्ग में ग्रीक और अरेबियन एशिंट के बहुत सारे लोग है author इसका reason भी बताते है कि जब Alexander की आर्मी इंडिया आई थी तब वो इंडिया के सदन पार्ट में रुकी थी तब हो सकता है कि Alexander की आर्मी के कुछ लोग वही कुर्ग में रुक गए होंगे और कुर्ग की लोकल वोमें से साधी करकर वही पे सेटल हो गए होंगे वैसे भी हम सबको बताए यार इंडियन वोमेंस आर सूपर होट उनसे भी कंट्रोल नहीं वह होगा अरे हम फिर मुद्दे से भटग है चलो continue करते तो आगे ऑथर बताते हैं कि इसलिए कुर्ग के जो लोगों का culture है वो हम हिंदू लोगों के culture से थोड़ा different है I mean बहुत जादा different है और इसलिए जो कुर्ग के लोग है वो बहुत जादा different type of dress पहनते जैसे long black coat with embroidered waist belt और ये जो dressing style है ये अरब और curse के लोगों से पहुत जादा मिलता जूलता है इसलिए थोड़ी दिर पहले author कह रहे थे कि जो कुर्ग के लोग है वो Greek और Arabian जैसा दिखाई देते हैं मतलब Greek और Arabian ancient के लगते हैं वैसे कुर्ग में रहने वाले लोगों को kudavus भी कहा जाता है ये नाम याद रखना वैसे कुर्ग के जो लोग है वो बहुत ही जाता hospitable है और visitors का पहुत ही अच्छे से स्वागत भी करते हैं और जैसा कि मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में बताया था कि जो कुर्ग के लोग होते हैं वो बहुत जाता युद्धा टायप के होते और बहुत जाता ब्रेव होते हैं इसलिए तुम्हें कुर्ग के अल्मुस्ट हर घर में Tale of Willaur सुनने को मिल जाएगी Tale of Willaur का मतलब होता है bravery की कहानिया क्योंकि कूर्गी लोग बहुती जाता brave होते है simple सी बात है और इसलिए first chief of Indian army जो थे न वो कोई और नहीं थे बलकि general करियपपा थे जो कि कूर्गी थे मतलब कूर्ग से ही belong करते थे और बस यही नहीं कूर्ग के जो लोग है ना उन्हें बिना license के fire arms रखने का permit है मतलब वो लोग बिना license के gun वगेरा carry कर सकते और तुम लोगोंने कावेरी रिवर का तो नाम सुनाई होगा वो कूर्ग से ही originate करती है मतलब कूर्ग से ही निकलती है और यहाँ पे महसीर जो की एक rare fresh water fish की variety होती है जो की बहुत बड़ी-बड़ी होती है वो यहाँ पर पाई जाती है बस यही नहीं हमारे कावेरी रिवर के पास great diversity देखने को मिलती है जैसे की birds, humans और different types of animals फिर author हमें बता रहे हैं वो जब कावेरी रिवर के पास बैठे वे तो उन्हें क्या-क्या देखने को मिल रहा है जैसे की एक kingfisher bird जो की कावेरी रिवर में dive मार रहा है मचलियों को पकड़ने के लिए दूसरा squirrels और langoors जो की fruits को आधा-धा खाकर पानी में फेक रहा है ताकि वो लोग भी water splash का मज़ा ले सके क्यों सारे मज़ा हम humancy थोड़ी लेंगे वैसे भी squirrels और langoors बहुत जादा सरारती होते है साथी में हमें महुच भी देखनी को मिलते हैं जो की elephants के care taker होते हैं और वो elephants को नहला रहे होते हैं अच्छे से घस घस के और वो elephants को वहीं river के पास अच्छे से घस घस के नहला रहे होते हैं फिर author बोल रहे है कि कूर्ग में अगर कोई individual मतलब अगर कोई solo भी आना चाहता है तो उसे भी बहुत मज़ा आएगा क्योंकि कूर्ग के अंदर बहुत तरह की adventurous activities होती है जैसे कि river rafting, canoeing, rappling, rock climbing और mountain biking और साथी में अगर तुमें सिर्फ चलने का सौक है तो तुम यहाँ पे आके trekking भी कर सकते हो और तो और तुमें trekking करते वग बिल्कुल भी अकेला महसूस नहीं होगा क्योंकि तुम्हारे चारों तरफ birds, bees, butterflies से भरा होगा जो तुमें पूरी रास्ते company देगी और बस यही नहीं मैक्वीज, मालाबार स्क्वेरल्स, लंगूर्स और slenders पूरे रास्ते trees में छुपकर तुम पर नजर गड़ाए बैठे होंगे हाला कि फिर author कहते कि तुम लोग wild elephant से थोड़ा दूर ही रहना वो थोड़े dangerous हो सकते है मतलब अगर तुम लोग कूर्ग आते हो तो enjoy करना लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि खुले सान जैसा कहीं पर घूमने चल जाना और wild elephant के सामने जाके खड़े हो जाना वो तो तुमें कुचल कर ही निकल जाएगा फिर author कहते है कि अगर तुम adventurous सुभाओ के नहीं हो तो कुई बात नहीं तुम्हें photo लेना तो पसंदी होगा मतलब photo captures करना तो पसंदी होगा तो अगर ऐसा है तो तुम ब्रमगिरी hills जरूर जाना यहां से तुम्हें पूरे कूर्ग के landscape का panormic view मिलेगा और अगर तुम्हारा इन सब चीजों से भी मन नहीं भरने वाला है तो tension मतलो मेरे पास एक और जगा है थोड़े से ही आगे चलने पर तुम्हें एक रसी का bridge दिखाई देगा जो तुम्हें निसर्गधाम island के पास ले जाएगा और यह island 64 acres जितना बड़ा है मतलब बहुत जाता बड़ा नहीं है ठीक ठाक सा island है चोटा सा island है लेकिन यहाँ पर बहुत सारे students के मन में डाउट आ गया होगा कि करनाटका के अंदर island कहां से आ गया करनाटका कौन सा ocean के बीच में है हमने तो लक्षदीप island सुना था अंडबान निकोबार island सुना था यह निसर्ग धाम island कहां से आ गया तो देखो यह जो island है ना यह कूर के अंदर ही लाई करता है लेकिन भले ही यह ocean के बीच में नहीं है लेकिन यह चारो तरफ से कावरी river से घिरा हो है तो अगर तुम्हें यह island जाना है ना तो तुम्हें या तो river पार करके जाना होगा या तो तुम एक rope bridge से जा सकते हो जिसके बारे मैं author में बता रहे है honestly कहूँ तो इस chapter को पढ़ने के बाद literally मेरा कूर्ग जाने का बहुत मन कर रहा है and मैं पक्का अगली एक दो साल के अंदर जाने वाला हूँ और सालती जात मैं इस्टा में photos भी post करूँगा तो मुझे instagram में follow कर लेना ओके फिर author कहते है कि वहां से कुछी दूर पे एक बाइला कपी नाम का जगह है तुम बाइला कुपी बोलो या बाइला कपी बोलो मुझे नहीं पता बस spelling देख लेना और इस जगह पे इंडिया's largest इबतियन settlement है मतलब यहां पे तुम्हें monks red, yellow और arch ropes पहने वे दिख जाएंगे ropes मतलब जो monk जिस टाइब का कपड़ा पहनते हैं ना उसे हम ropes बोलते हैं तुमनों स्क्रीन पे तो देखी सकते हो फिर at the end author कहते हैं कि अगर तुम कुर्ग जाते हो ना तो तुम्हें बहुत सारी surprises देखने को मिलेगी मतलब तुम्हें बहुत सारी नई नई चीजे देखने को मिलेगी कि जो सायद author ने खुद भी न देखा हो क्योंकि कुर्ग जो है न वो बहुत ही beautiful जगा है और कुर्ग को इंडिया का heart and soul भी कहा जाता है मतलब दिल और आत्मा समझी सकते हो emotions को and इस तरह से यह जो तुम्हारा chapter है यह chapter खतम होता है simple